भगवान हनुमान जी ही एक ऐसे देवता हैं जो कलयुग में रहकर संकटों का निवारण करते हैं। हनुमान जी भगवान शंकर के ही अवतार हैं, भगवान शंकर का ही स्वरूप हैं। जय शरीर रति राम सो सोई आदर ही सुजान, रुद्र देह धरि नेह बस बानर भे हनुमान। भगवान रुद्र ही भगवान राम के प्रेम में आकर के इस धराधाम में भक्तों के संकटों का निवारण करते हैं। जब किसी भी देवता से और कहीं से आपका काम ना बनता हो तो भगवान हनुमान जी के शरण में आ जाइए और हनुमान जी को अपनी समस्याएँ बताइए, उन पर विश्वास रखिए। भगवान हनुमान जी आपके सारे संकटों का निवारण करेंगे। भगवान राम ने हनुमान जी को केवल कलयुग के अंतिम चरण तक इसीलिए इस पृथ्वी पर रहने के लिए कहा कि तुम हमारे भक्तों के संकटों का निवारण करो। हनुमान जी आज भी साकार रूप में, साक्षात रूप में इस पृथ्वी पर, इस धराधाम पर विराजमान हैं। यत्र यत्र रघुनाथ कीर्तनम तत्र तत्र कृतमस्तकांजलिम बाष्पवारि परिपूर्ण लोचनम मारुति नमत रक्षांतकम। जहाँ जहाँ पर भी भगवान राम की वंदना होती है, भगवान राम का स्मरण होता है, भगवान राम का गुणगान होता है, भगवान हनुमान जी वहाँ आकर के उपस्थित हो जाते हैं और भक्तों के संकटों का निवारण करते हैं। राम भक्त ही भगवान हनुमान का भक्त है। भगवान हनुमान जी भगवान राम और सीता को अपने हृदय में धारण करते हैं। आप यह भी कह सकते हैं कि भगवान हनुमान का हृदय ही भगवान राम और माता सीता हैं। और जब आप भगवान राम और सीता की शरण में जाते हैं तो भगवान हनुमान का हृदय अपने आप प्रफुल्लित हो जाता है। राम भक्तों के कष्टों के निवारण के लिए ही भगवान हनुमान इस धराधाम पर हैं और हनुमान ही भगवान शंकर हैं। भगवान शंकर कौन है? भगवान शंकर ही पितृ हैं। पितरों का कैसा भी दोष हो आपके ऊपर, आप हनुमान जी की पूजा करें, आपके सारे पितृ दोषों का निवारण हो जाएगा। क्योंकि हनुमान ही भगवान शंकर हैं। और वागर्थाव्यो संपृक्तौ वागर्थ प्रतिपत्तये जगतः पितरौ वंदे पार्वती परमेश्वरौ। इस संसार के जो आदि पितर हैं वह भगवान शंकर और माता पार्वती हैं और वह शंकर ही भगवान हनुमान के रूप में हैं। तो हनुमान जी की पूजा से सारे पितरों के दोषों का निवारण होता है। पितृदोष दोष नहीं होता है, पितरों का आशीर्वाद बन जाता है, जिसे आप दोष कहते हैं। हनुमान जी की शरण में जाने के बाद वह दोष ही आपका आशीर्वाद के रूप में काम करने लगता है, वो दोष नहीं होता है। भगवान हनुमान जी पितृ के स्वरूप में ही हैं और वह पितृ ही हैं। यो रुद्रा सो शिवा, जो रुद्र है वही ब्रह्म, यो रुद्रा सो ब्रह्मा, जो ब्रह्म है जो सो ब्रह्मा, यो हुतासना, जो हुतासन है वही ब्रह्म है, वही रुद्र है, सारे देवता एक हैं। भगवान हनुमान की कृपा जिस व्यक्ति पर हो जाए उस व्यक्ति के ऊपर संकट आ ही नहीं सकते। संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमिरे हनुमत बलबीरा। भूत प्रेत निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। भगवान हनुमान जी का ऐसा चमत्कार है कि हनुमान जी के स्मरण मात्र से ही संकटों का निवारण होता है। बस आपको भगवान हनुमान के ऊपर विश्वास करने की जरूरत है, क्योंकि विश्वास नहीं है तो कुछ भी नहीं है। बिन विश्वास भगति नहीं तही बिन द्रवहि न राम। और अगर जब तक राम द्रवित नहीं होंगे तो कल्याण होने वाला नहीं है। राम को प्रसन्न करने के लिए विश्वास की जरूरत है। किसी भी देवता को प्रसन्न करना है या व्यक्ति को प्रसन्न करना है तो उस पर आपको भरोसा करना पड़ेगा, विश्वास करना पड़ेगा। अगर विश्वास नहीं है तो बिन विश्वास भगति नहीं ते ही बिन द्रवहि न राम। भगवान की कृपा आपको नहीं मिलेगी बिना विश्वास के, इसलिए विश्वास करें। माता भगवती भगवान हनुमान के साथ ही रहती हैं। माता भगवती।